हेलो स्टूडेंट्स, आज के क्लास में हम unit number two collection, organisation and presentation of data के अंदर चैप्टर नंबर वन डिस्कस कर रहे हैं और उसी को कंटिन्यू करेंगे आज के क्लास में भी। चैप्टर वन जिसका नाम है कलेक्शन ऑफ डेटा। इस चैप्टर में अब तक हम लोगों ने प्राइमरी डेटा को कलेक्ट करने के सारे मेथड्स डिस्कस कर लिए हैं। अब हम आज के क्लास में शुरू करेंगे सेकेंडरी डेटा को कलेक्ट करने के मेथड्स कौन-कौन से होते हैं और उन मेथड्स को हम ज़रा डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आज का टॉपिक है हमारा methods of collection of secondary data. Secondary data को कलेक्ट करने के मेथड्स डिस्कस करेंगे हम लोग आज। और जैसा कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था कि सेकेंडरी डेटा को कलेक्ट करने के टोटल दो तरीके हो सकते हैं। मेथड्स कह सकते हो आप इनको, या आप सोर्सेज बोल सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सेकेंडरी डेटा वो डेटा है जो हम पहली बार कलेक्ट नहीं कर रहे हैं, ये डेटा हमारा ऑलरेडी कलेक्टेड होता है। तो जो डेटा ऑलरेडी कलेक्टेड है उसको प्राप्त करने के कितने सोर्सेज हो सकते हैं हम वो जानेंगे। और इसके अंदर हम लोग देखते हैं कि प्राइमरी डेटा की तरह सेकेंडरी डेटा के कलेक्शन के बहुत सारे तरीके नहीं हैं, but there are two methods, या फिर आप इनको बोल सकते हो सोर्सेज। दो तरीके या दो स्रोत हैं। There are two sources of secondary data. Secondary data को कलेक्ट करने के दो तरीके या दो सोर्सेज हो सकते हैं। दे आर, सबसे पहला जो है वो है आपका पब्लिश्ड सोर्स, पब्लिश्ड सोर्स, और दूसरा है आपका अनपब्लिश्ड सोर्सेज। पब्लिश्ड सोर्सेज और सेकंड हो गया आपका अनपब्लिश्ड सोर्सेज। देखिए पब्लिश्ड सोर्सेज क्या है, तो पब्लिश्ड सोर्स बोलने का मतलब हुआ कि जब हम डेटा का कलेक्शन करते हैं, जो डेटा हमारा ऑलरेडी कलेक्टेड है, उस डेटा को जब हम प्राप्त करते हैं किसी ऐसे स्रोत से जो डेटा को कलेक्ट करने के बाद उसे पब्लिश कर दिया गया है, उसे प्रकाशित किया जा चुका है, और हम किसी ऐसे स्रोत से वो जानकारी प्राप्त करें तो वो सारे सोर्सेज हमारे लिए पब्लिश्ड सोर्सेज कहलाएँगे। पब्लिश सोर्सेज के अंदर बहुत सारे सोर्सेज आ जाते हैं, इसके आप एग्जाम्पल्स समझ सकते हो, जिसमें आपका जो सबसे पहला हम इंक्लूड करेंगे वो होगा आपका गवर्नमेंट पब्लिकेशंस। पब्लिश सोर्सेज के अंदर सबसे पहला सोर्स कह सकते हैं आप गवर्नमेंट या governmental publications. What is governmental publications? तो वैरायटी ऑफ इंफॉर्मेशन जिसका कलेक्शन गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के अंडर किया और करवाया जाता है, वैसी जानकारियों को अगर सरकार हासिल करती है, मतलब पहले उनको कलेक्ट कराती है, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, लोकल गवर्नमेंट है, बहुत तरह की जानकारियाँ वो प्राप्त करते हैं पूरे देश में अलग-अलग मुद्दों पर, और उस जानकारी को वो पब्लिश कर देते हैं। अगर आप और मैं वैसी किसी जानकारी को हासिल करें या प्राप्त करें तो वो हमारे लिए गवर्नमेंट पब्लिकेशन कहलाता है। गवर्नमेंट पब्लिकेशन के एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट पब्लिकेशन का एक एग्जाम्पल आप ले सकते हो, जैसे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जितने भी रिजर्व बैंक आरबीआई के जितने भी बुलेटिन्स छपते हैं, आरबीआई के जितने भी मैगजीन्स छपते हैं, उसमें जितनी भी जानकारी होती है, चूँकि वो गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, गवर्निंग बॉडी के कंट्रोल में है और उनके द्वारा वो जानकारी कलेक्ट करके पब्लिश करी गई है, तो अगर हमने वो जानकारी वहाँ से ली तो वो हमारे लिए गवर्नमेंटल पब्लिकेशन में आएगा और वो हमारा पब्लिश्ड सोर्स कहलाएगा। सो ये एक इंपॉर्टेंट और रिलायबल सोर्स होता है इंफॉर्मेशन का, और अलग-अलग जानकारी आपको मिल जाएगी, अलग-अलग मुद्दों पर जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी इस तरह के सोर्सेज से। उसके अलावा इस पब्लिश्ड सोर्सेज में <coughs> और भी सोर्स आ जाएँगे, जैसे कि semi government publications. Semi government publications बोलने का मतलब हुआ कि जहाँ पर गवर्नमेंट का भी कंट्रोल है और प्राइवेट सेक्टर का भी थोड़ा बहुत कंट्रोल है, तो जहाँ पे वैसी गवर्निंग बॉडी के द्वारा डेटा का कलेक्शन हो रहा हो और उसको कलेक्ट करके जब पब्लिश कर दिया जाता है तो वो सब के सब आपके सेमी गवर्नमेंटल पब्लिकेशंस में आते हैं। इसके अंदर आपके मेनली आ जाते हैं एग्जाम्पल के तौर पे म्युनिसिपैलिटीज़ जितने भी हैं, मेट्रोपॉलिटन काउंसिल्स जितने भी हैं, वो जितने भी तरह के इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं और पब्लिश करते हैं अलग-अलग टॉपिक्स पे, जैसे कि health, education, birth rate, death rate, sanitation, साफ सफाई, कितनी बिजली के पोल हैं, कितनी नालियां हैं, कितने वाटर सप्लाईज हैं, तो सैनिटेशन के अंदर, सैनिटाइजेशन के अंदर ये सब आ जाता है। और इन सब पे जितने भी रिपोर्ट्स आपको मिलते हैं वो सेमी गवर्नमेंट पब्लिकेशंस के एग्जाम्पल होते हैं। अगर हमने वो जानकारी वहाँ से ली तो वो हमारे लिए पब्लिश्ड सोर्स कहलाएगा। उसके बाद नेक्स्ट इसी में हम बात कर लेते हैं reports of committees and commissions. देखिए, कई तरह के रिपोर्ट्स छपते रहते हैं डेली बेसिस पे। बहुत सारे कमिटीज़ हैं इंडिया में, बहुत सारे कमीशंस हैं, आयोग हैं, कमिटीज़ हैं। इस तरह की कमिटी और कमीशंस का सेटअप किया जाता है फॉर पर्टिकुलरली किसी एक मुद्दे पर जानकारी हासिल करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा कई तरह की कमिटीज़ एंड कमीशंस, योजना आयोग जैसे आपने नाम सुना होगा, जो कि अभी नीति आयोग बन चुका है, तो उस तरह के कमीशंस काम करते हैं। अब वो जो भी काम करते हैं उन सारे रिपोर्ट्स को, उन सारे इंफॉर्मेशन को वो अपने रिपोर्ट के थ्रू पब्लिश कर देते हैं। तो जो भी इंफॉर्मेशन आपको वैसे किसी भी reports of committees and commission से प्राप्त होते हैं वो सारे के सारे आपके पब्लिश्ड सोर्सेज के अंदर आ जाते हैं। जैसे आपने कुछ कमिटीज़ का नाम सुना होगा, उपेन कमिटी, पटेल कमिटी, मैंने कमीशन का एग्जाम्पल दिया आपको, योजना आयोग, नीति आयोग, तो ये सब आपके एग्जाम्पल्स हैं कमिटीज़ एंड कमीशंस के। इनके द्वारा कई तरह की जानकारियाँ छपती हैं और वो तमाम जानकारियाँ आपके पब्लिश्ड सोर्सेज के अंदर आती हैं। नेक्स्ट हम इसमें और भी सोर्सेज लेंगे, जैसे कि पब्लिकेशंस ऑफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। कई तरह के इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं और उनके द्वारा कई तरह की जानकारियाँ विभिन्न देशों पर अलग-अलग देशों में कलेक्ट की जाती है। जैसे कि डब्ल्यू टी ओ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, डब्ल्यू एच ओ है आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, I am F है, international monetary fund, world bank, ये सारे के सारे आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के एग्जाम्पल्स में आते हैं। ये सब आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं। ये सब अलग-अलग कंट्रीज़ पर कई तरह के रिपोर्ट्स एंड इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट करते हैं और कलेक्शन के बाद वो उसको पब्लिश भी कर देते हैं। तो अगर आप वैसे इंफॉर्मेशन को वहाँ से प्राप्त करते हैं तो वो आपके लिए पब्लिश्ड सोर्स का एक एग्जाम्पल होगा। नेक्स्ट आपका हो जाएगा publications of रिसर्च इंस्टीट्यूशंस। देखिए कई तरह के रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं जो अलग-अलग मुद्दों पर डेली बेसिस में इंडिया में, आउट ऑफ इंडिया कई तरह के मुद्दों पर वो जानकारी या रिसर्च कर रहे होते हैं। जो भी रिसर्च वर्क वो करते हैं उन सारे काम को वो अपने रिपोर्ट्स के थ्रू पब्लिश कर देते हैं कि भाई हमने ऐसी ऐसी खोज करी है और स्टडी करा और इस स्टडी से हमें ये रिजल्ट रिसीव हुआ। तो जो भी इंफॉर्मेशन उनको कलेक्ट होता है वैसे रिपोर्ट्स और वैसे रिसर्च से, तो उनको वो पब्लिश कर देते हैं। वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स होता है हमारे लिए पब्लिश्ड डेटा का। उसके अलावा पब्लिश्ड सोर्सेज में आपके और भी पब्लिकेशंस आ जाते हैं, जैसे आपके आ जाते हैं publications of, publications of trade institutions. कई तरह के ऐसे व्यापार करने वाले संगठन हैं जिनके द्वारा कई तरह के इंफॉर्मेशन का कलेक्शन किया जाता है। तो जो भी इंफॉर्मेशन का वो कलेक्शन करते हैं रिगार्डिंग द ट्रेड, इंपोर्ट कितना हो रहा है, एक्सपोर्ट कितना हो रहा है, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड आपको कई तरह की जानकारियाँ मिलती है, पर्टिकुलर कंपनीज़ को क्या प्रॉफिट मिला है, गवर्नमेंटल कंपनीज़ को क्या प्रॉफिट मिला है, इस तरह की कई जानकारियाँ आपको हासिल होती है publications of different different trade institution से। और ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है या इंपॉर्टेंट सोर्स है पब्लिश्ड डेटा का, पब्लिश्ड सोर्सेज का। हम यहाँ से भी डेटा प्राप्त कर सकते हैं। एंड एक most important and common that is journals and newspapers. कई तरह के जर्नल्स यानी कि पत्रिकाएँ छपती हैं, कई तरह के न्यूज़पेपर्स आते रहते हैं, हम सब डेली बेसिस पर देखते हैं, कभी ना कभी हमने देखा ही है। सो, इस तरह के इंफॉर्मेशन, इस तरह के सोर्सेस से हमें कई तरह के अलग-अलग मुद्दों पर जानकारी हासिल होती है और वो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाता है पब्लिश्ड डेटा का और पब्लिश्ड सोर्स का। तो ये सब आपके पब्लिश्ड सोर्सेस के एग्जाम्पल में आ जाते हैं, सोर्सेज में आ जाते हैं। ये वैरायटी है जहाँ से आप पब्लिश्ड डेटा प्राप्त कर सकते हो और इनमें से आप कोई भी तरीके किसी भी एक सोर्स से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो तो वो आपके लिए पब्लिश्ड सोर्स कहलाएगा। अगला है हमारा अनपब्लिश्ड सोर्सेज। देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि ये आपका एक ऐसा सोर्स है इंफॉर्मेशन का, सेकेंडरी डेटा का, जो कि अनपब्लिश सोर्स है क्या? तो डेटा जिसको कलेक्ट किया गया और कलेक्शन के बाद जिसको पब्लिश नहीं किया गया, डेटा जो कलेक्ट हुआ बट पब्लिश नहीं हुआ, वैसी जानकारियों को भी हम रिसीव कर सकते हैं। सबसे पहला सवाल कि ऐसी जानकारियों को कलेक्ट किया ही क्यों जाता है अगर इनको पब्लिश नहीं किया गया तो? तो इस तरह की जानकारियाँ जो हैं वो कलेक्ट की जाती है अपने खुद के रिकॉर्ड को मेंटेन करने के लिए या फिर सेल्फ यूज़ के लिए। पर्टिकुलर ऑफिसेज में आपको ऑफिस रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए कई तरह की जानकारी कलेक्ट करते हुए आप देखोगे। साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे प्लेसेस होते हैं जहाँ पे सेल्फ यूज़ के लिए भी डेटा का कलेक्शन होता है। तो different different type of datas collect किए जाते हैं for self use, for office record, but उनको पब्लिश नहीं किया जाता। अगर आपको और मुझे वैसी किसी जानकारी की ज़रूरत है तो हम वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। किस तरह के लोग ऐसी जानकारियों को हासिल करते हैं या कलेक्ट करते हैं? तो कई तरह के लेबर ब्यूरोज हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, रिसर्च स्कॉलर्स हैं, इंडिविजुअल्स हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, इन सब के द्वारा इस तरह की जानकारी कलेक्ट करी जाती है बट उसको पब्लिश नहीं करी जाती। फॉर एग्जाम्पल, आपके कॉलेज में जो आपके आप सारे बच्चों का इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया गया है, तो वो जो डेटा कलेक्ट हुआ उसको कलेक्शन के बाद पब्लिश नहीं किया गया। वो डेटा का कलेक्शन हुआ है फॉर सेल्फ यूज़ या ऑफिस रिकॉर्ड के लिए, तो वो जानकारी अनपब्लिश सोर्स है। अगर किसी को वो जानकारी चाहिए, किसी बच्चे का कोई डिटेल चाहिए फॉर what ever reason, किसी को किसी का कोई कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए तो ईजिली वो, या एड्रेस चाहिए, तो वो डेटा हम वहाँ से रिसीव कर सकते हैं। तो डेटा हम रिसीव करते हैं अनपब्लिश्ड सोर्सेज से भी, वैसे स्रोतों से भी हम सेकेंडरी डेटा को प्राप्त कर सकते हैं जिनको कलेक्ट तो किया गया है बट कलेक्शन के बाद उसको पब्लिश नहीं किया गया है। और इस तरह के डेटा सेल्फ यूज़ के लिए या ऑफिस रिकॉर्ड के पर्पस से कलेक्ट किए जाते हैं। ये सारे आपके होते हैं सेकेंडरी डेटा के सोर्सेज। और इसी के साथ हमारे जो मेथड्स हैं या हम कह सकते हैं कि जो सोर्सेज हैं सेकेंडरी डेटा के कलेक्शन के, वो कंप्लीट होते हैं। और हम लोगों ने प्राइमरी और सेकेंडरी डेटा के कलेक्शन के सारे मेथड्स डिस्कस कर लिए हैं डिटेल में। एंड now अब हम अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे और अगला टॉपिक हमारा होगा, हम लोगों ने प्राइमरी डेटा के कलेक्शन के लिए फोर्थ मेथड में डिस्कस किया था कि एक ऐसा तरीका जिसमें हम लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस तैयार करते हैं, जिसको क्वेश्चनायर कहते हैं या शेड्यूल कहते हैं, और उसकी मदद से हम इंफॉर्मेशन का कलेक्शन करते हैं, ठीक है। अब इंफॉर्मेशन के कलेक्शन के लिए क्वेश्चनायर प्रिपेयर किया जाता है। तो अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो क्वेश्चनायर पे बेस्ड है कि जब भी हम for the collection of data questionnaire को प्रिपेयर करते हैं तो एक अच्छा क्वेश्चनायर हमें कैसे बनाना चाहिए। हमारा टॉपिक है क्वेश्चनायर और फिर हम बात करेंगे कि क्वेश्चनायर की क्वालिटीज़ क्या-क्या होनी चाहिए। जब भी हम लिस्ट, अ, इंफॉर्मेशन का कलेक्शन करना चाहते हैं और इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए जब हम लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस तैयार करें तो वो कैसा हो, तो सबसे पहले तो मीनिंग जान लें जो कि हम जानते हैं, बट स्टिल एक छोटे से लाइन में हम इसको डिफाइन कर लेते हैं कि questionnaire is a list of questions pertaining to the objective of study. Objective of the study को, अ, इंडिकेट करता हुआ या ऑब्जेक्टिव ऑफ the study के अकॉर्डिंग जब हम लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस प्रिपेयर करते हैं, so that list of question is known as a questionnaire. उसको हम क्वेश्चनायर कहते हैं। अब हम लोगों को जानना है कि एक अच्छा क्वेश्चनायर कैसा होना चाहिए, क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं एक अच्छे क्वेश्चनायर में। क्योंकि देखो यहाँ पे कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है कि लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस की क्वालिटीज़ क्या हो जाएगी। जब भी आप जनरल पब्लिक से क्वेश्चनायर, अ, सवाल पूछने के लिए क्वेश्चनायर प्रिपेयर करते हो तो आपको ध्यान रखना चाहिए बहुत सारी बातों का कि आपको वो जानकारी जो आप प्राप्त करना चाहते हैं वो बड़ी आसानी से मिल जाए और वो इन्फॉर्मेशन लोगों को देने में किसी तरह की कोई कठिनाई महसूस ना हो, सवाल लोगों को आसानी से समझ में आए। तो इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए आपको लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस प्रिपेयर करना होता है। अब क्वालिटीज़ ऑफ अ क्वेश्चनायर में हम सबसे पहले पहली क्वालिटी की बात करेंगे और that would be limited number of questions. देखिए, एक अच्छा क्वेश्चनायर वो होगा जिसमें जो लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस हम ऐड करें, मतलब जितने भी, अ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप ऐड करते हो क्वेश्चनायर में, तो एक अच्छा क्वेश्चनायर वो कहलाएगा जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होने चाहिए वो लिमिटेड होने चाहिए। कहने का मतलब है कि आप बहुत ज़्यादा नंबर्स में अगर क्वेश्चंस को, अ, अपने क्वेश्चनायर में इंक्लूड कर लेते हैं तो ये बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, बहुत, अ, कह सकते हो कि बहुत बोरिंग हो जाएगा जनरल पब्लिक के लिए वो इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी हम क्वेश्चनायर बनाएँ तो उसमें नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस हम सीमित मात्रा में रखें। लिमिटेड से मतलब है कि बहुत ज़्यादा और बहुत कम नहीं होने चाहिए, लिमिटेड मात्रा में हो, सीमित मात्रा में हो, इतने हो कि जो जानकारी हम प्राप्त करना चाहते हैं वो आसानी से कर लें और इतने ज़्यादा ना हो कि जानकारी से कुछ ज़्यादा ही इन्फॉर्मेशन हम लेना चाह रहे हैं, तो इतने नहीं होने चाहिए, सीमित मात्रा में होने चाहिए। तो सबसे पहली क्वालिटी होती है कि number of questions in the questionnaire should be limited. Second quality के तौर पे हम लिखते हैं कि जितने भी क्वेश्चंस को हम बनाएँगे क्वेश्चनायर में, लिमिटेड तो हो गया, अब जितने भी क्वेश्चंस हम पूछें that should be simple as well as clear. पहली बात कि क्वेश्चंस जो होने चाहिए वो आपके सिंपल लैंग्वेज में होने चाहिए। आप हिंदी में लिख सकते हैं, आप इंग्लिश में लिख सकते हैं, it depends upon कि आप किस तरह के एरिया में यूज़ कर रहे हैं, इसलिए मैं हिंदी इंग्लिश बोल रही हूँ। It's not restricted only with Hindi और इंग्लिश लैंग्वेज। आप क्वेश्चनायर को किसी भी लैंग्वेज में प्रिपेयर कर सकते हैं, बट जो भी लैंग्वेज आप यूज़ करें मेक श्योर कि वो सिंपल होना चाहिए। आसान शब्दों का प्रयोग करते हुए सवालों को तैयार किया जाना चाहिए, साथ ही साथ वो स्पष्ट होने चाहिए। इतने स्पष्ट होने चाहिए कि हम जो जानकारी हासिल करना चाहते हैं वो सवाल लोगों को समझ में आए और वो उन्हीं जवाब, उन्हीं सवालों का वही जवाब दे सके जो हम प्राप्त करना चाहते हैं। So the number of question should be limited as well as that should be simple and clear too. अच्छा, उसके अलावा क्वेश्चन जो होने चाहिए वो सिंपल क्लियर तो होने चाहिए, साथ में शॉर्ट भी होने चाहिए। आपको छोटे-छोटे क्वेश्चंस पूछने हैं, बहुत ज़्यादा आप लंबे-लंबे लेंदी क्वेश्चंस को क्वेश्चनायर में नहीं रखेंगे ताकि जवाब देने वाले को बहुत ज़्यादा परेशानी महसूस न हो। अगली क्वालिटी आपकी हो सकती है प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ क्वेश्चंस। जब भी आप क्वेश्चनायर प्रिपेयर करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने भी हो सकते हैं, लाइक आठ, दस, पंद्रह, बीस, that depends upon your study and objective of your study of course. But जितने भी हम क्वेश्चंस ऐड करते हैं उनको लॉजिकली भी अरेंज करना ज़रूरी है। प्रॉपर अरेंजमेंट से मतलब है लॉजिकल अरेंजमेंट कि पहले हम नाम पूछेंगे और फिर हम एज पूछेंगे, फिर हम एड्रेस पूछेंगे। आप इसको इलॉजिकल मैनर में अरेंज नहीं कर सकते कि हमने एड्रेस पूछ लिया है फिर बाद में हम जेंडर पूछ ले रहे हैं, फिर बीच में हम कहीं हमने नाम पूछ लिया, फिर हमने बाद में ऑक्यूपेशन पूछा। नथिंग लाइक that. आपको सवालों को ज़रा लॉजिकल अरेंज करने की ज़रूरत है कि पहले क्या सवाल पूछा जाएगा और उसके बाद क्या सवाल आएगा। अगर आप ऐसा करते हो तभी आपका जो क्वेश्चनायर है वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा और प्रॉपर होगा। तो ये भी एक क्वालिटी होती है जो हमें ध्यान में रखनी होती है whenever we prepare a questionnaire for collection of primary data. Now next quality of a good questionnaire is कि आपको अपने क्वेश्चनायर में पर्सनल क्वेश्चंस नहीं पूछने हैं। आप ध्यान देंगे, पर्सनल क्वेश्चन से मतलब है कि उस तरह के क्वेश्चंस जिनके जवाब को देने के लिए या जिनके या वैसे सवाल जो कि आपके इन्फॉर्मेंट्स की फीलिंग्स को हर्ट कर दें, उनके फीलिंग्स को ऑफेंड कर दें, वैसे सवाल आपको नहीं पूछने चाहिए बाय your informants या इन रिस्पोंडेंट्स। अपने क्वेश्चनायर में आपको वैसे सवालों को ऐड नहीं करना है जिन सवालों से रिस्पोंडेंट्स को रिस्पोंडेंट्स ऑफेंड हो जाएं या उनको तकलीफ पहुंचे, हम उस तरह के सवाल नहीं ऐड करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्वालिटी में हम लिख सकते हैं कि नो मैथमेटिकल कैलकुलेशंस। ध्यान देंगे कि हम इस तरह के क्वेश्चंस को ऐड नहीं करेंगे अपने क्वेश्चनायर में जिनके आंसर को करने के लिए या जिनके आंसर को देते वक्त काफ़ी ज़्यादा मैथमेटिकल कंप्यूटेशन की ज़र, की ज़रूरत पड़े। क्यों? क्योंकि हमने क्वेश्चनायर प्रिपेयर किया है for a layman, for a general public. अब जनरल पब्लिक में कई तरह के लोग आपको मिल जाएंगे, मतलब बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी मिलेंगे, कम पढ़े लिखे भी मिलेंगे। तो अगर आप अलग-अलग लोगों के लिए किसी ऐसे सवाल को ऐड कर देते हैं अपने क्वेश्चनायर में जिसके आंसर को करते वक्त आपको बहुत ज़्यादा मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना पड़े, तो फिर वो क्वेश्चनायर आपका सही नहीं होगा, क्योंकि सारे लोग आपको वो जानकारी नहीं दे पाएंगे। हर तरह के लोगों के लिए ये मुश्किल है कि वो आपको मैथमेटिकली कैलकुलेशन करते हुए सही जानकारी दे पाएँ, तो आपकी जानकारी आपको जो मिलेगी वो थोड़ी गलत मिल सकती है अगर आपने ऐसे क्वेश्चंस को ऐड कर लिया है तो। तो ये हमें ध्यान रखना होता है कि हम इस तरह के क्वेश्चंस को इंक्लूड न करें जिनके इंटरप्रिटेशन में रिक्वायरमेंट हो काफ़ी ज़्यादा मैथमेटिकल कंप्यूटेशंस की या कैलकुलेशन की। उसके अलावा अगले पॉइंट में हम देख सकते हैं, अगला क्वालिटी के तौर पे हम ले सकते हैं क्रॉस एग्जामिनेशन should be facilitated. कहने का मतलब है कि जब भी आप क्वेश्चनायर प्रिपेयर करेंगे तो उस केस में आप क्या करोगे कि क्वेश्चंस को लॉजिकली अरेंज तो करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ आपको क्वेश्चंस को कुछ इस तरह से अरेंज करना है कि आप उनका क्रॉस एग्जामिनेशन यानी कि वेरिफिकेशन कर पाएँ। सवालों को एक बार आप फाइनली चेक करना चाहते हैं कि हमने सारे सवाल सही बनाए हैं कि नहीं, जवाब उसके जो हमें चाहिए वो हमें मिल पाएगा कि नहीं, तो एक आप फाइनल वेरिफिकेशन क्रॉस चेक जिसको हम कहते हैं, अगर हम वो करना चाहें तो हम वो आसानी से कर पाएँ, हमें इसकी सुविधा मिले, हमें सवालों को कुछ इस तरह से अरेंज करना होता है जब भी हम क्वेश्चनायर प्रिपेयर करते हैं उसमें। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है आपके क्वेश्चनायर की। अगली क्वालिटी के तौर पे हम ले सकते हैं कि a good questionnaire should carry an proper instruction that defining the way to answers are given. कहने का मतलब है कि एक अच्छा क्वेश्चनायर वही होगा जिसमें एक प्रॉपर इंस्ट्रक्शन इंक्लूड होगा। प्रॉपर इंस्ट्रक्शन का मतलब हो गया कि, अ, इंस्ट्रक्शन मतलब दिशा निर्देश, निर्देश कह सकते हैं आप। किस तरह का इंस्ट्रक्शन, तो जो कि डिफाइन करे, एक्सप्लेन करे कि किस तरह से क्वेश्चनायर में ऐड किए गए क्वेश्चंस को के आंसर को देना है। आपने शॉर्ट क्वेश्चन पूछा है, आपने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा है, आपने वन वर्ड आंसर में क्वेश्चंस पूछा है, या आप डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में क्वेश्चन का आंसर चाहते हो, तो इस तरह से आपके सवालों का जवाब किस तरह देना है इसको बतलाता हुआ, इसको एक्सप्लेन करता हुआ हम एक प्रॉपर इंस्ट्रक्शन अपने क्वेश्चनायर में बिल्कुल ऐड करेंगे, ज़रूर ऐड करेंगे। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारा क्वेश्चनायर एक अच्छा क्वेश्चनायर कहलाएगा, अदरवाइज थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, आपका क्वेश्चनायर उतना इफेक्टिव नहीं होगा अगर आप इंस्ट्रक्शन नहीं देते हैं तो फिर लोगों को समझ नहीं आएगा कि जवाब देना कैसे है। तो क्वालिटीज़ में एक ये भी पॉइंट आता है कि आपको ध्यान देना होता है कि आपका जो क्वेश्चनायर है उसमें एक प्रॉपर इंस्ट्रक्शन होना चाहिए। And the next point is pre testing of the questionnaire. देखिए, जब भी आप क्वेश्चनायर को प्रिपेयर करते हैं तो प्रिपेयर कर लेने के बाद इससे पहले कि आप उसको, अ, मेलिंग मेथड में यूज़ कर लें, मेलिंग मेथड में यूज़ करते हुए आप उसको, अ, भेज दें उन लोगों के पास जिन लोगों से आपको जानकारी चाहिए, या फिर आप एन्यूमरेटर्स, अ, मेथड का इस्तेमाल करते हुए क्वेश्चनायर को एन्यूमरेटर के हाथों से भिजवा दें। इन सारे काम को करने से पहले आपको क्या ध्यान रखना है कि आप अपने क्वेश्चनायर का एक प्री टेस्ट करा लें। प्री टेस्टिंग का मतलब हो गया कि हमने क्वेश्चनायर प्रिपेयर किया और प्रिपेयर करने के बाद हमने कुछ लोगों पर ऑन सम रिस्पोंडेंट्स चार पाँच लोगों पर आप एक बार उसका टेस्ट करा के देख लो। मतलब आप लोगों को दे दो और उनको कहो कि आप इसको भाई भर दीजिए। अब आप ऐसा करोगे तो इससे बेनिफिट ये होगा कि आपको समझ में आ जाएगा कि जो सवाल आप लोगों से पूछ रहे हैं और जिस जानकारी को प्राप्त करने के लिए आप सवाल पूछ रहे हैं वो जानकारी लोग आपको दे पा रहे हैं या नहीं। साथ ही साथ लोगों को आपके सवाल समझ में आ रहे हैं या नहीं। सो बेसिकली आपका जो क्वेश्चनायर है उसका इफेक्टिवनेस क्या है, उसकी प्रभावशीलता जानने के लिए, परखने के लिए कि कितना सही बना है, कितना इफेक्टिव है, कितने हद तक हमें इंफॉर्मेशन देने में मदद कर सकता है, इन सारे बातों को जानने और समझने के लिए हम क्वेश्चनायर का प्री टेस्टिंग करा करा लेते हैं on some respondents before it is implemented on a mass scale. Mass scale पे इम्प्लीमेंट करने से पहले कुछ लोगों पर टेस्ट ले लेते हैं। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि क्वालिटीज़ दिखाते हैं कि एक अच्छे क्वेश्चनायर को जब हम प्रिपेयर करें तो इन बातों का हम ध्यान रखें। भाई इन बातों को ध्यान में रख के ही हम क्वेश्चनायर को बनाएँ। अब है कि क्या इतनी ही क्वालिटीज़ होती हैं? नहीं, इसके अलावा भी क्वालिटीज़ हो सकती हैं। इतने इनफ हैं इसलिए इतने लिखे हुए हैं, आप चाहें तो और भी ऐड कर सकते हैं, दैट डिपेंड्स अपॉन कि कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। सो और भी क्वालिटीज़ हो सकती है, जैसे आप किसी पर्टिकुलर रीजन, रिलीजन या पर्टिकुलर कास्ट को के अगेंस्ट या उनको फोकस करता हुआ आप सवाल ऐड नहीं करेंगे अपने क्वेश्चनायर में। आप किसी धर्म जाति विशेष को प्रमोट नहीं कर सकते हैं अपने क्वेश्चनायर में क्वेश्चंस के थ्रू। अच्छा, उसके अलावा आप कॉन्ट्राडिक्टरी क्वेश्चंस नहीं पूछ सकते हैं। साथ में आपको अपने क्वेश्चनायर के पेपर की क्वालिटी पर भी ध्यान देना है। प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं होने चाहिए, बराबर से प्रिंट होने चाहिए या टाइपिंग मिस्टेक्स नहीं होने चाहिए। So these are some points जो आपको ध्यान में रखने होते हैं while making a questionnaire. So वो सारी क्वालिटीज़ मिलकर एक लिस्ट ऑफ क्वेश्चन को अच्छा क्वेश्चनायर बनाती है और इसी के साथ हमारी क्वालिटीज़ ऑफ अ क्वेश्चनायर जो हम देख रहे हैं ये कंप्लीट होता है। सो, आज के क्लास में हम लोगों ने क्या-क्या बातें कर ली है, एक बार फटाफट से हम उसको रिवाइंड कर लेंगे।
तो हम लोगों ने सेकेंडरी डेटा के कलेक्शन के मेथड्स डिस्कस किए डिटेल में। फिर हमने देखा कि क्वेश्चनायर का मतलब क्या है और एक अच्छे क्वेश्चनायर की क्वालिटीज़ क्या-क्या होती है या होनी चाहिए। अब इसके बाद हम हमारे इस चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक पर पहुंचेंगे और जिसके अंदर हम बात करेंगे इंडिया में सेकेंडरी डेटा के कलेक्शन के। इंडिया में सेकेंडरी डेटा के कलेक्शन के दो इंपॉर्टेंट सोर्सेज कौन-कौन से हैं और हम उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे और वो सारे काम हम अपने नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज के क्लास में हम इतना ही रहने देंगे। Thank you.